इससे पहले भी हमारे विधायक जी बोलिए दिए हैं कि यहाँ क्याची का सरकार है, वो तो हम फिर बोलेंगे नहीं, आपको पते है। अभी भी तो तुम तुम कितना अपराधियों के साथ तुम्हारा साठ गांठ है। हाल ही में तुम्हारा हम ऑडियो वायरल किए तो तुम कह रहा है कि हम गुरु हैं, रोज पब्लिक मर रहा है, रोज रो रहा है, रोज मोबाइल पर आ रहा है। आ इन लोग को चुनाव की पड़ी है, इन लोग को एक के बाद लालू यादव की पड़ी है। न इनके एक मंत्री, न इनके एक सांसद, न इनके कोई कुछ जो है सो कि उधर देखने को भी, जनता को देखने के लिए भी तैयार नहीं। क्या दिमाग है इन लोग का रे भाई। कहता है कि बहुत पढ़े लिखे आदमी है कि जो अनंत बाबू बोले थे सही है, में उहे के सरकार है।
नमस्कार, आप Bharat Live देख रहे हैं, मेरा नाम बिरजू है। Bihar की जनता एक तरफ जहां कोरोना जैसी महामारी से त्राहिमाम है, तो दूसरी तरफ उत्तर Bihar की तस्वीरें जिस तरह से बाढ़ की आ रही है, उससे कहीं ना कहीं लोग बेखौफ नज़र आ रहे हैं, क्योंकि लोग पास ऑप्शन नहीं है। इस तमाम मुद्दे पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ इस वक्त हैं Anant Singh के हनुमान कहे जाने वाले Bantu सिंह। सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
सर, एक तरफ जनता कोरोना से त्राहिमाम है, दूसरी तरफ बाढ़ और नीतीश कुमार घर में बैठे हुए, क्या कहेंगे आप?
देखिए, पहली बात कि कल हम माननीय मुख्यमंत्री जी नीतीश कुमार जी का हम कुछ अथी सुन रहे थे, देखे कि कल वो कुछ बोल रहे थे। एक चीज़ तो वो बोल रहे थे, उस पर हमको हंसी आ रही थी कि वो सोशल मीडिया पर बहुत ज़्यादा भड़के हुए थे, है ना। तो हम एक बात बता देते हैं पूरे Bihar की जनता को, एक बात बता देना चाहते हैं कि ये सोशल मीडिया नहीं है अभी, ये जो है सो कि सोशल वर्कर का काम कर रही है। ये जो सोशल मीडिया है, इसका हम नाम दिए हैं सोशल वर्कर। ये अगर सोशल मीडिया नहीं रहती तो अभी जो इनका जो सुशासन का ये जो राग अलाप रहे हैं, इनके पूरे जो मंत्री और सांसद वर्चुअल रैली जो कर रहे हैं और ये सब जो दिखा रहे हैं, ये चीज़ आज उजागर नहीं होता। जो सोशल मीडिया उजागर किया, जो लोग जाके हॉस्पिटल में जो स्थिति है, आज सब जगह लोग त्राहिमाम हैं। इनके बड़े बड़े नेता, इनके बड़े बड़े मंत्री, सांसद, वो लोग बैठ के बकबक करने में लगे हुए हैं। जनता की कोई फिक्र नहीं है, चुनाव कराने में लगे हुए हैं। आप चल जाइए उत्तर Bihar, देखिए क्या स्थिति है, कितना भयावह स्थिति है बाढ़ की। उसमें कहीं कुछ इनको कोई कुछ तो बोलना नहीं है, ना इनके एक मंत्री, ना इनके एक सांसद, ना इनके कोई कुछ जो है सो कि उधर देखने को भी, जनता को देखने के लिए भी तैयार नहीं। बस इनका एक ही रहती है कि हम कैसे हूँ चुनाव करवा लें अपने कार्यकाल में, जो हमारे अफसर लोग जो हैं उसी के देख रेख में करा लेंगे तो हम ओल झोल करके चुनाव हम अपना जीत जाएंगे। तो इनका एक ही अभी मिशन है कि हम Bihar में जो है सो कि चुनाव, इनको कहाँ कोरोना नजर आ रहा है और बाढ़ नजर आ रहा है, ये तो अभी जनता देख लिया है इन लोग का। कल हमको एक आदमी बताया कि कल मेरे क्षेत्र बाढ़ और मोकामा का वर्चुअल रैली कर रहा था ये चंगूराम, जो चंगूराम है माननीय सांसद ललन सिंह। हमको तो हंसी आता है कि क्या बोल रहा था रे भाई, क्या दिमाग है इन लोग का रे भाई। कहता है कि बहुत पढ़े लिखे आदमी है, क्या बोल रहा था जी? तुम तो एक बार भी हॉस्पिटल का चर्चा नहीं किया जी, एक बार शिक्षा की चर्चा नहीं किया जी, कहीं एक बार युवाओं को रोजगार के बारे में कोई चर्चा नहीं किया जी। तुम तुम तो बस चर्चा खाली कर रहे हो कि लालू यादव का शासन था, घर से नहीं निकलते थे। अरे उसके लिए तो तुमको पाँच साल जनता देवे किया, जो तुम फिर 2010 में आया, फिर उसके बावजूद भी एक ही चीज बार बार बोलना, उनके जब मुख्यमंत्री यही बात बोलते हैं तो ये लोग तो खैर भाई भौंकबे करेगा, इसमें तो कोई दो राय नहीं है। तो हम उन लोग को एक चीज बता देना चाहते हैं कि वो जो कल अपराधी ये सब बोल रहे थे, अरे अपराधी का तो सरदार तुम ही हो, चंगूराम ललन सिंह सांसद। पिछला ये एमपी चुनाव जो हुआ 2019 जो भी हुआ, उसमें तुम तो सारा अपराधियों को लेके घूम रहा था। सारा मेरे पास फोटो है, विजुअल है, बोलो आमने सामने बैठेगा, है हिम्मत किसी में तुम्हारे में बैठेगा तो मैं सारा सारा पार्ट पुर्जा सब खोल दूंगा। अभी भी तो तुम तुम कितना अपराधियों के साथ तुम्हारा साठगांठ है। हाल ही में तुम्हारा हम ऑडियो वायरल किए तो तुम कह रहा है कि हम गुरु हैं, हैं? तो इसका तुम जवाब देगा? है Bantu सिंह का सवाल का जवाब तुम्हारे पास? अगर कोई जदयू का हो तो वो मेरे सवाल का जवाब दे दे, तो मैं समझूंगा कि हाँ तुम माई का लाल है तुम लोग। मेरे सारे क्षेत्र में सारा रोड को उलट पुलट करवा के सारा बर्बाद किए हुए मेरा जनता त्राहिमाम है कि कोई ये सब नहीं बोला कि कृषि इनपुट में मेरे किसानों को क्या मिला, मेरे क्षेत्र में किसी को कुछ नहीं मिला। क्या स्थिति में अभी मेरा क्षेत्र की जनता जी रही है, माननीय विधायक जी जेल में है, तो खाली बस वर्चुअल रैली, वर्चुअल रैली, यह पर अब पक पक खाली मनोहर पोथी ले लेना है, अब पक पक करते रहना है। तो हम क्या बोले आप लोग को, ये लोग को जनता से कोई मतलब नहीं है, ये लोग को जनता पर कोई विश्वास नहीं है। इसी के लिए इन लोग के पास तो कोई मुद्दा नहीं है, वो लालू यादव छोड़ के कोई मुद्दा है बताइए आप लोग? कोई मुद्दा पर बोलता है कि हम इतना को रोजगार दिए, हम शिक्षा में ही सुधार किए, हम स्वास्थ्य में ही सुधार किए, कोई ये सब जो चीज जो लोग जनता को जो चीज चाहिए वो चीज पर तो बोलना। तो लालू यादव एक के इन लोग के पाठे पढ़ा है, आ इतना मूर्ख समझ रहा है बिहारी, Bihar के लोग के, तोरे यार तेज है आ? अभी ये अभी आगे आगे देखो क्या क्या होता है। अभी तो हम बहुत ऑडियो वीडियो रख ले हैं, अभी हम नहीं खोल रहे हैं, खोलेंगे, आवो ना सामने सामने आइए,
अच्छा, ये स, स, विपक्ष के साथ साथ सत्ता पक्ष भी, उनके बीजेपी जो सपोर्ट करती थी, आज उनके भी नेता सवाल उठाने लगे हैं कार्यशैली पर। और साथ साथ सरकार तो दावा करती है कि लॉकडाउन में लोगों को अनाज दिया गया है, और उन्हीं के दल के बता एलजेपी के सांसद हैं, राष्ट्रीय अध्यक्ष चिराग पासवान, चिट्ठी लिखा उन्होंने कि नहीं मिला।
नहीं, चिराग पासवान बढ़िया काम कर रहे हैं। हम देखिए, हम आज ही बोले वाला आदमी हैं, बढ़िया काम कर रहे हैं। वो अगर बिहारियों के लिए मुद्दा उठा रहे हैं, इससे पहले भी हम बोले तो बढ़िया काम कर रहे हैं। हम तो बोले हैं कि अबरी युवाओं का अथी है, युवा का जोश है अबरी, ये सब बूढ़ा सूढ़ा अब नहीं चलेगा, ये सब टेस्ट खिलाड़ी नहीं चलेगा, टेस्ट का काम खत्म हो गया, अब जो है सब ये 2020 का समय है। तो चिराग पासवान जी जो भी कर रहे हैं बढ़िया मुद्दा उठा रहे हैं, हम इसमें नहीं है। Bihar वो भी बिहारी ना है जी, Bihar का राजनीति करते हैं तो Bihar का राजनीति करते हैं तो मुद्दा तो उठाना ना है, फर्ज ना है, तो उस पर जवाब दें। तो इनको तो जवाब जुट नहीं रहा है, ये भीतरे भीतरे खोल रहे हैं चिराग पासवान पर, और वो अपने में ओल झोल किए हुए हैं। कहाँ गया वो भौं भौं सिंह, बहुत भौंकता था, अब तो नजरों नहीं आ रहा है कि कहाँ है कि नहीं है। सो हमरा पास आवे ना एको को सवाल करे, हम तो एक एक आदमी हैं, एक हम भी जनता हैं, बिहारे के जनता है, हम तो इससे सवाल पूछते हैं कि तुम आओ, बैठो, जनता को जवाब दो। तुम अरे तुमको अगर थोड़ा सा भी जनता का ख्याल रहता माननीय मुख्यमंत्री जी, तो सारा देश का मुख्यमंत्री रोज मीडिया के सामने आता है, सारा लोग को जवाब देता है, सारा जनता को जागरूक करता है। आप कैसा मुख्यमंत्री हैं कि घरे में बैठल हैं और सोशल मीडिया पर बकते हैं। अरे सोशल मीडिया को मैं फिर कर रहा हूँ, सोशल मीडिया नहीं रहती तो आप लोग क्या करते सो भगवान जानते हैं। ये सोशल मीडिया नहीं, ये सोशल वर्कर है। नीतीश जी आप ये मत समझिए प्रिंट मीडिया, प्रिंट मीडिया को जो कहें अपना दे दिया, जो मन सो लिख दिया। अब आ, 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 आपके चलते तो पब्लिक लोग का अखबारों पर से विश्वास उठ रहा है, इसी के लिए अखबारों के लगता है बिक्री कम हो गया। हम लोग तो अब अखबारों नहीं लेते हैं, इसलिए क्यों तो सरकार का चीज़ लिखता है। इसके प्रधानमंत्री हैं, उनको Bihar का जनता उनचालीस सीट जिता करके उन्हीं के नाम पर भेजा है। अगर उनको Bihar के प्रति थोड़ा सा भी दया है तो वो अपने खुद हैंडल करे और यहाँ राष्ट्रपति शासन लगावे, नहीं तो जो स्थिति Bihar में बनी हुई है वो मने कि वही चीन वाला वुहान वाला स्थिति हो ही गया है। रोज पब्लिक मर रहा है, रोज रो रहा है, रोज मोबाइल पर आ रहा है। आ इन लोग को चुनाव की पड़ी है, इन लोग को एक के बाद लालू यादव की पड़ी है। क्या बोले हम?
तो सुशांत सिंह राजपूत को लेकर क्या स्टैंड है आपका?
देखिए, सुशांत सिंह राजपूत Bihar का वो भविष्य थे, वो Bihar का बहुत नाम करने वाले व्यक्ति थे। हम तो कहेंगे कि सारा राजनीतिक दोष छोड़ के हम लोग टोटल बिहारियों को एकजुट होकर के उसके लिए लड़ाई लड़ना है, उसमें हम लोग भी लड़ाई में शामिल रहेंगे। उसके उसके लिए जो लोग भी दोषी हैं उन लोग को बख्शा नहीं जाना चाहिए और Bihar सरकार को कम से कम ये सब चीज़ पर एकदम टाइट होकर प्रधानमंत्री से बात करना चाहिए नीतीश कुमार को कि क्यों ऐसा ऐसा महाराष्ट्र पुलिस कर रही है, चाहे क्या कर रही है। कल परसों हम मीडिया में देखे कि सुशांत सिंह राजपूत के पिताजी और भाई कौन लोग थे, गए थे तो टेम्पू से बेचारे जा रहे थे। हैं, क्या है Bihar सरकार जी, आप क्या हैं? उनसे कहीं पूछने भी गए आप? पूछना चाहिए, वो बिहारी हैं और Bihar के लाल को इन लोगों ने क्या करके वहाँ पर क्या किया है। तो हम लोग भी इस चीज़ को बर्दाश्त नहीं करेंगे। हम लोग उनके परिवार के साथ खड़े हैं और खड़े रहेंगे। जब भी हम लोग को याद करेंगे हम लोग सब तन मन धन से एकदम हम लोग खड़ा रहेंगे।
अच्छा, चुनाव नज़दीक है, सत्ता पक्ष लगातार लालू यादव लालू यादव बात रटी हुई है, क्या लगता है चुनाव नज़दीक है, ऐसे में सत्ता पक्ष नीतीश कुमार की सरकार हो, बीजेपी जो भी गठबंधन में हो, उनको रिपोर्ट कार्ड जनता के बीच दिखाना चाहिए कि नहीं?
एकदम दिखाना चाहिए, कहाँ नहीं दिखाना चाहिए। तो अरे तो ये लोग देख रहे हैं कि अगर एनडीए रहता तो एक जुट करके ना वर्चुअल रैली करता। कोई दिन भर नीतीश कुमार कर रहे हैं तो वो कर रहे हैं प्रधानमंत्री के कर रहे हैं, वो भाजपा वाला कहते हैं कि सारा लोग के बिजली आ गया प्रधानमंत्री जी दे दिए, आ इनने ये लोग कहता है कि सब नीतीश कुमार दे दिए। तो दोनों लोग में तो अभी आपाधापी चल रहा है कि हम किए वो हम किए। तो पहले ये लोग फरियाएगा अपने तबे ना ये लोग रिपोर्ट कार्ड पेश करेगा, क्या करेगा। पहले तो अंदरूनी कितना लड़ाई है जो पत्रकार महोदय आगे आगे देखिए अभी होता है क्या। अभी बहुत Bihar का जो है सो कि अभी बहुत कुछ होने वाला है। जनता तो मन बना के बैठले है। इससे पहले भी हमारे विधायक जी बोलिए दिए हैं कि यहाँ क्याची का सरकार है, वो तो हम फिर बोलेंगे नहीं, आपको पते है कि वो पत्रकार पूछे थे कि ऐसा सरकार है तो विधायक जी बोल दिए थे कि क्याची का सरकार है, तो सब जनता को समझ में आ रहा है कि जो अनंत बाबू बोले थे सही है में उहे के सरकार है।
बहुत बहुत धन्यवाद सर। जैसा कि आपने सुना कि अभी खुद एनडीए में नीतीश कुमार, बीजेपी में आपसी सुलझ नहीं हुई इस बात को लेकर कि कौन क्या काम किया। एक तरफ नीतीश कुमार कहते हैं, नीतीश कुमार की पार्टी के लोग कहते हैं कि नीतीश कुमार के नेतृत्व में Bihar के हर घर में बिजली गया, दूसरी तरफ बीजेपी वाले कहते हैं कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में हर गांव में बिजली पहुंचाया गया। फिलहाल कितना ही, जुड़े Bharat Live के साथ। नमस्कार।
बढ़ाएं अपना कदम सक्सेस की ओर शिखर करियर इंस्टीट्यूट के साथ। शिखर करियर इंस्टीट्यूट पूर्वी भारत में एकमात्र कोचिंग संस्थान जो एक्सक्लूसिवली है मेडिकल एंट्रेंस एग्जाम के लिए।